ये ऐसे बोल रहे हैं कि 20 लाख मुसलमानों को मार देंगे, ये ऐसे बोल रहे हैं कि हम अलग अलग तरीका ढूंढेंगे मुसलमानों को इस देश में साइडलाइन करने का, मुसलमानों में इस देश में भेदभाव करने का। क्यों मुसलमान जो है इस देश का, भारतीय मुसलमान क्या वो इंसान नहीं है? तो आतंकवादियों को आप धार्मिक नेता ना बोलें, धार्मिक शब्द तो उनके साथ जोड़े ही ना। धार्मिक नेता ये बोलते बीस लाख मुसलमानों को मार दूंगा। और एक बात बताइए, इस तरीके की आतंकवादी सोच ये नए ज़माने के बच्चों में डाल रहे हैं, वहाँ पे इतने सारे लोग बैठे ये बात सुन रहे हैं। खुद तो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के नेता होते हैं उनके बच्चे पढ़ते हैं ऑक्सफोर्ड में, हार्वर्ड में, यूएसए में, यूके में, और ये सब जो एक आम जनता है उनके बच्चे, उनके हिंदू बच्चों को ये क्या सिखा रहे हैं कि तलवार पकड़ लो, कि मुसलमानों से लड़ो, कि मुसलमानों को मारो। आज तक इस देश में एक लिंचिंग का कानून नहीं बन पाया, जबकि 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था केंद्र सरकार को कि लिंचिंग पे कानून बनाए। मेरी खुद की पिटिशन चल रही है चेंज डॉट ओ आर जी पे, उस पर लाखों साइन है कि लिंचिंग का कानून बनना चाहिए, लेकिन आज तक नहीं बन पाए। तो कहीं ना कहीं सत्ता चाहती नहीं, सत्ता चाहती है कि इस तरीके के क्राइम होते रहे, जो हमारी केंद्र सरकार है वो चाहती है और लोग मरते रहें।
नमस्कार दोस्तों, मैं मोहम्मद इंजमाम और आप देख रहे हैं age of youth. हमारे साथ मौजूद है Rahul Kapoor. आइए हम जानते हैं इनसे Haridwar में हुए 17, 18 और 19 दिसंबर को एक कार्यक्रम के बारे में, वहाँ के धार्मिक नेताओं ने किस तरह बयानबाजी की, उस पर हम Rahul Kapoor के व्यू जानना चाहते हैं।
देखिए, सबसे पहली बात तो आतंकवादियों को आप धार्मिक नेता ना बोलें, धार्मिक शब्द तो उनके साथ जोड़े ही ना। धार्मिक नेता ये बोलते बीस लाख मुसलमानों को मार दूंगा, बीस लाख मुसलमानों की जान ले लेंगे, हमारे सौ लोग मिलके काट देंगे। धार्मिक नेता ऐसी बात करते हैं, धार्मिक लोग ऐसी बात करते हैं। ऐसी बात कौन करता है? आतंकवादी सोच रखने वाले लोग ना। ये तो आतंकवादी हुए फिर। बिल्कुल वहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं कि एक के बाद एक लोग आकर लगातार मुसलमानों को काटने की, उन्हें मारने की, उन्हें तबाह कर देने की बात कर रहे हैं। ऐसे लोगों को धार्मिक थोड़ी ना होते। हमारे देश में इस समय एक डिबेट चल रही है हिंदू और हिंदुत्ववादी में। हिंदू बिल्कुल ऐसे नहीं होते। अगर हिंदुत्ववादी एक विचारधारा बन गई है जो कि आतंकवाद की विचारधारा है, जो कि लोगों को मारने की बात करती है, मुसलमानों की बात करती है, तो हिंदू ऐसे नहीं होते, मैं साफ तौर पे कहना चाहता हूँ। और ये जो हिंदुत्ववादी आतंकवादी विचारधारा है, इससे एक देश का आम हिंदू बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखता। एक बात बताइए, Salman Khurshid ने अपनी किताब में अगर बोल दिया था कि जो हिंदुत्ववादी हैं और जो वैसी विचारधारा रखते हैं आतंकवादियों वाली, वो ISIS जैसे, तो क्या गलत बोल दिया था? क्यों इतना बवाल हो रहा था? आपने क्या देखा नहीं विचारधारा इन लोगों की, जिनको धार्मिक नेता कह रहे हैं आप? धार्मिक कहाँ से हो ये लोग? आपने देखा ना इनकी विचारधारा क्या है? ये ऐसे बोल रहे हैं कि बीस लाख मुसलमानों को मार देंगे, ये ऐसे बोल रहे हैं कि हम अलग अलग तरीका ढूंढेंगे मुसलमानों को इस देश में साइडलाइन करने का, मुसलमानों में इस देश में भेदभाव करने का। क्यों मुसलमान जो है इस देश का, भारतीय मुसलमान, क्या वो इंसान नहीं है? क्यों उसके साथ सेकेंड क्लास सिटीजन जैसा क्या कहते हैं, व्यवहार होगा? इसे ओपन genocide कॉल दी जा रही है। मैं पूछता हूँ कि सरकार क्या कर रही है उत्तराखंड की, वहाँ पे इस तरीके का प्रोग्राम होने कैसे दिया? ठीक है, या यूएपीए जो है वो सिर्फ छात्रों के लिए और पत्रकारों के लिए बनाया गया है कि जो छात्र हैं सर सवाल पूछेंगे, जो पत्रकार सवाल पूछेंगे उन्हें तो आप उठा के जेल में डाल देंगे, और जो खुले में बोलेगा कि 20 लाख मुसलमान हैं उनको मार देंगे इस देश में, उनके ऊपर यूएपीए नहीं लगेगा। वो इस देश का धार्मिक सद्भाव नहीं बिगाड़ रहे, वो कम्युनल हार्मनी नहीं बिगाड़ रहे।
दरअसल वहाँ के एक धार्मिक नेताओं ने कहा था कि हम, हमें तैयारी करनी होगी, तो वो दरअसल किस तरह की तैयारी की बात कर रहे हैं?
वो साफ तो आपको दिख रहा है किस चीज़ की तैयारी की बात कर रहे हैं। वो मुसलमानों का नरसंहार करने की तैयारी की बात कर रहे हैं, मुसलमानों को जान से मारने की तैयारी की बात कर रहे हैं। इस तरीके की तैयारी की बात एक लोकतांत्रिक देश में हो कैसे सकती है? पुलिस को उनके खिलाफ एफआईआर करनी चाहिए, पुलिस को इन लोगों के ऊपर यूएपीए लगाना चाहिए, इनको जेल में डालना चाहिए। इस देश का हिंदू, देश का हिंदू धर्म को ये लोग बदनाम कर रहे हैं। एक बात बताइए, कोई भी हिंदू जो है इस देश का, वो हमेशा यही चाहता है कि सभी धर्म के लोग आपस में भाईचारे से रहे, सेकुलर से रहे। आप, मैं हूँ, मैं एक हिंदू हूँ, मैं पूजा करता हूँ, आप यहाँ पर आए हुए हैं, मेरा यहाँ पे पूजा गृह है, आप उसको देख सकते हैं, मेरे पूजा गृह को देख सकते हैं। आप देखिए वहाँ पे सभी धर्मों के सिंबल हैं। हम सभी धर्मों की इज्जत करते हैं, हम हिंदू धर्म के हैं, हम शिव जी की पूजा करते हैं, लेकिन हम सभी धर्मों की इज्जत करते हैं। अगर नहीं भी होते ये सिंबल मेरे मंदिर में, तब भी मैं सब धर्मों की इज्जत करता। जो इंसान सब धर्मों की इज्जत करता है वो हिंदू इंसान ये कभी बोल ही नहीं सकता कि मुसलमानों को मार दो, ये कह ही नहीं सकता। और इस समय देश में क्या हो रहा है, कहीं क्रिश्चियंस पे अटैक हो रहा है, कहीं इस तरीके की सभाएं हो रही हैं जहाँ पे ये बोला जा रहा है कि 20 लाख मुसलमानों को मार दिया जाएगा। क्यों 20 लाख मुसलमान जो है वो भारतीय मुसलमान है, वो भारतीय और हर भारतीय के साथ हर भारतीय खड़ा है। ठीक है, आप ऐसा नहीं कर सकते कि मुसलमानों के साथ भेदभाव कर लें, मुसलमानों को मारने की बात करें। और एक बात बताइए, इस तरीके की आतंकवादी सोच ये नए ज़माने के बच्चों में डाल रहे हैं, वहाँ पे इतने सारे लोग बैठे ये बात सुन रहे हैं। खुद तो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के नेता होते हैं उनके बच्चे पढ़ते हैं ऑक्सफोर्ड में, हार्वर्ड में, यूएसए में, यूके में, और ये सब जो एक आम जनता है उनके बच्चे, उनके हिंदू बच्चों को ये क्या सिखा रहे हैं कि तलवार पकड़ लो, कि मुसलमानों से लड़ो, कि मुसलमानों को मारो। आखिर क्यों, क्यों इस तरीके की सभा की इनको परमिशन दी गई? और अब जब वो वीडियो सामने आ गई तो अरेस्ट कब होगी? और अगर अरेस्ट नहीं होगी इन लोगों की, अगर इन पे यूएपीए नहीं लगेगा, इन पे एफआईआर नहीं होगी, तो मैं तो ये कहूँगा ना कि सत्ता के संरक्षण में हो रहा है। इसका तो मतलब सत्ता कहीं ना कहीं इनको बढ़ावा दे रही है कि इस तरीके की बातें करो। तो इस तरीके को लोगों को जल्द से जल्द अरेस्ट करके जेल में डालना चाहिए। आतंकवादी सोच के लोग हैं ये, दूर दूर तक ना धार्मिक है ना ये हिंदू हैं, बस एक इनकी हिंदुत्ववाद की एक आतंकवादी विचारधारा है जिसके खिलाफ हर हिंदू खड़ा है इस देश का।
आपने कहा कि जिस तरह हिंदुस्तान में क्रिश्चियनों के ऊपर भी अत्याचार हो रहे हैं और इस कार्यक्रम के दौरान वहाँ के जो नेता थे वो बार बार म्यांमार का संदर्भ दे रहे थे, तो इससे क्या समझा जाए? क्या हिंदुस्तान में जिस तरह क्रिश्चियनों पे अत्याचार हुआ है उसी प्रकार म्यांमार में जिस तरह हिंदुओं पे अत्याचार हुआ है, क्या इनसे ये लोग इन इनको क्या दिखाना चाह रहे हैं?
देखिए, पहली बात तो इन लोगों को कोई नॉलेज होती नहीं है, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि ये लोग पढ़े लिखे लोग हैं, इनको कुछ हिस्ट्री के बारे में पता है, कुछ करंट अफेयर्स के बारे में पता है। अपनी नफ़रत की दुकान चलाने के लिए यूथ के अंदर, जो एक आम हिंदू यूथ है उसके अंदर क्या कहते हैं, नफ़रत भरने के लिए कुछ भी कुछ भी झूठ बोलते हैं। बात यह है कि पहली बात तो इस पूरी दुनिया में अगर किसी भी माइनॉरिटी पे अत्याचार होता है, चाहे फिर वो बांग्लादेश के हिंदुओं पे हो, पाकिस्तान के हिंदुओं पे हो या भारतीय मुसलमानों पे हो, वो गलत, ठीक है। जब बात मानव अधिकार की होती है तो कोई ये नहीं कह सकते हमारे देश का आंतरिक मामला है, फिर सब देश का मामला सब देश का बनता है, क्योंकि मानव अधिकारों का, लोगों का सबसे पहला अगर कोई अधिकार जो इंसान को मिलता है जब वो पैदा होता है तो वो right to life, right to dignity का होता है। ये यूडीएचआर यानी universal declaration of human rights United Nations में भी लिखा हुआ है साफ साफ, और ये सब देशों ने अपनाया भी है। तो ये जो बाहर के देश का डर दिखा के या ये कहते कि बाहर इनके साथ हो रहा है उनके साथ हो रहा है, पहली बात आपके देश में ये क्यों हो रहा है, दूसरी बात बाहर हो रहा है तो बाहर जो गलत हो रहा है उसके साथ खिलाफ उठाइए, आवाज़ उठाइए, ना कि ये कि आप अपने देश में गलत करने लग जाएं। तो आप ये नहीं कह सकते हमारे देश का जो मुसलमान है, भारतीय मुसलमान है, वो हमारा भाई है, ठीक है, हमारे देश का जो क्रिश्चियन है, भारतीय क्रिश्चियन है, वो हमारा भाई है, भारतीय सिख हमारा भाई है। इस देश में सब प्यार से मिलकर भाईचारे के साथ रहेंगे। इस देश में ये नहीं चल पाएगा कि सभाओं में ये बोला जाए कि 20 लाख मुसलमानों को मार दो और तरीके ढूंढने होंगे मुसलमानों को मारने के। इस तरीके से तो मुसलमान डरेंगे और इसलिए आए दिन लिंचिंग बढ़ती है। आप देखिए मुसलमानों की लिंचिंग होती है। आज तक इस देश में एक लिंचिंग का कानून नहीं बन पाया, जबकि 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था केंद्र सरकार को कि लिंचिंग पे कानून बनाए। मेरी खुद की पिटिशन चल रही है चेंज डॉट ओ आर जी पे, उस पर लाखों साइन है कि लिंचिंग का कानून बनना चाहिए, लेकिन आज तक नहीं बन पाए। तो कहीं ना कहीं सत्ता चाहती नहीं, सत्ता चाहती है कि इस तरीके के क्राइम होते रहे, जो हमारी केंद्र सरकार है वो चाहती है, और लोग मरते रहें, चाहे अब उसमें मुसलमान भी मर रहे हैं, उसमें हिंदू भी मर सकता है। तो हमें ये नहीं चाहिए, हमें इस तरीके नफरत फैलाने वाले लोग नहीं चाहिए अपने समाज में, हमें इस तरीके के आतंकवादी हमारे समाज में नहीं चाहिए। साफ मैं बोल रहा हूँ, जो लोग ऐसे खड़े होकर बोलते हैं उनकी आतंकवादी विचारधारा है, जो ऐसे बीस लाख मुसलमानों को मारना चाहते हैं, और इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
जी आपने जिस तरह राहुल गांधी अगर हिंदू और हिंदुत्व पे सवाल कुछ बोलते हैं तो उन्हें पॉलिटिकल से जोड़ दिया जाता है, आप तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं जुड़े हुए, तो आपके हिसाब से हिंदू और हिंदुत्व में क्या अंतर है?
देखिए, राहुल गांधी एक बहुत ही क्या कहते हैं सिंपल सा डिफरेंस बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई हिंदू धर्म, ठीक है, अगर कोई धर्म का, और ये सिर्फ हिंदू की बात ही नहीं है, ये मैं बोल रहा हूँ किसी भी धर्म, अगर कोई भी इंसान धार्मिक है, अपने धर्म का पालन करता है, चाहे फिर वो इस्लाम से हो, चाहे सिखिज्म से हो, क्रिश्चियनिटी से हो, हिंदू से हो, वो कभी भी किसी और धर्म के लोगों को मारना चाहेगा?
क्या किसी भी धर्म के भगवान, अल्लाह, गुरु गोबिंद साहब कोई भी ये सिखाते हैं? नहीं। हर कोई क्या सिखाता है? हर धर्म में अलग अलग नाम से एक ही चीज़ सिखाई जाती है। जैसे हिंदू में क्या सिखाया जाता है? दान करना। मुसलमानों में क्या सिखाया जाता है? ज़कात। ठीक है। सिखों में क्या सिखाया जाता है? सेवा। क्रिश्चियंस में क्या सिखाया जाता है? सर्विस। ये सब क्या है? अपने साथी लोगों की, अपने समाज में रहने वाले दूसरे लोगों की मदद करना। सिर्फ दूसरे लोगों की ही मदद नहीं करना, हमारे साथ जितने लोग इस समाज में कोएग्जिस्ट करते हैं, चाहे फिर वो जानवर ही क्यों ना हो, उनकी मदद करना, उनको पानी पिलाना, उनको खाना खिलाना। जो इंसान कह रहा है कि 20 लाख मुसलमानों को मार देंगे, काट देंगे, वो धार्मिक हो नहीं सकता। तो ये छोटी सी बात बताते हैं राहुल गांधी, जो कि वो हिंदू हिंदुत्ववाद करके बताते हैं, लेकिन सभी धर्मों पे एप्लीकेबल कि एक अच्छा इंसान जो अपना धर्म फॉलो करता है, जो पूजा करता है, वो लोगों का अच्छा ही सोच सकता है। और उसका अच्छा सोचने के लिए उसके भगवान है, उसको किसी सरकार की जरूरत नहीं है कि कल को बीजेपी आएगी या Congress आएगी, कोई और पार्टी आएगी, वो हमको बचाएगी। नहीं, धर्म को बचाने के लिए किसी की ज़रूरत नहीं है। मतलब आप समझ रहे हैं, धर्म लोगों को बचाता है, लेकिन धर्म को ये लोग इस तरीके के लोग अपने नाम के आगे धार्मिक नेता लगा के उसको गंदा कर रहे हैं, जबकि आतंकवादी सोच के लोग हैं, इनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
जी बिल्कुल। दरअसल उस कार्यक्रम के दौरान मुस्लिम के खान पान पर भी टिप्पणी की गई थी, तो क्या खान पान से किसी समाज पे कोई असर पड़ सकता है?
देखिए, खान पान पे मैं आपको बताता हूँ, बहुत हिस्ट्री है, ठीक है। आप अगर कोई उसको पढ़ना चाहे तो बात है। जैसे कि जो लोग नदी किनारे रहते हैं या समुंदर किनारे रहते हैं, ठीक है, वो क्या उधर वो बीच पे क्या चावल उगा लेंगे? नहीं ना। उनका पर्टिकुलर जो खाने में होता है, मान लीजिए फिश होता है या कुछ वहाँ की चीज़ें होती हैं, ठीक है। जो लोग डेजर्ट में रहते हैं, क्या वहाँ सब्जी उगा लेंगे? ठीक है। तो उस हिसाब से, ज्योग्राफी के हिसाब से बहुत खाना डिसाइड हुआ था, जिससे एक टाइम पे जब लोग बढ़ रहे थे, कुछ लोग क्या कहते हैं वेजिटेरियन बने, कुछ नॉन वेजिटेरियन बने। ये एक पर्सनल फूड चॉइस है, ठीक है। इवन फेथ भी बहुत पर्सनल चीज़ है, ठीक है। मैं तो खुद वेजिटेरियन हूँ, मैं बिल्कुल प्योर वेजिटेरियन हूँ, ठीक है। एक पर्सनल फूड चॉइस है मेरी, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना कि कोई चिकन खाता है तो मैं उसको मार दूंगा या मैं उससे नफरत करने लगूंगा। बहुत से हिंदू भी हैं जो नॉन वेज खाते हैं, बहुत से मुसलमान भी हैं जो प्योर वेजिटेरियन है। ये एक प्योर फूड चॉइस है, इसको रिलीजन से जोड़ के ना देखा जाए, वही बेहतर है।
तो इस कार्यक्रम को यहीं पे समाप्त करते हैं। Rahul Kapoor का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस, इस गंभीर विषय पे अपनी टिप्पणी दी। धन्यवाद।
जी जी, बहुत धन्यवाद आपके चैनल का।